हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. So कल जो है UGC-NET का रिजल्ट जो है वो अनाउंस हुए, आप सबको पता होगा। काफ़ी इंतज़ार के बाद आखिरकार जो है आपको रिजल्ट्स देखने को मिले। सो ऑब्वियसली तभी आप थंबनेल देख के आए हैं, असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए जो है क्लैरिफाई किया है मैंने, क्लियर किया है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे जो है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में, क्योंकि आप सबको, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं बता दूं कि M.Ed जो है मैं परस्यू कर रही हूं फिलहाल के लिए। उससे पहले मैंने एमएससी केमिस्ट्री किया हुआ है और 2021 की अगर बात करूं तो एक तरीके से काफ़ी लकी रहा है मेरे लिए। रीज़न क्योंकि 31 जनवरी को आप सबको पता है 2021 में सी टेट का था एग्ज़ाम। उसके बाद जो है फरवरी के आसपास ये रीट के जो है एग्जाम्स निकले थे, फॉर्म निकले थे कि मार्च में जो है रीट का एग्जाम होगा। सो ऑब्वियसली मैंने भी बाकी सबकी तरह कि भाई जॉब है और गवर्नमेंट जॉब है, सो उसके लिए आपको मार्च में मौका मिल रहा था, तो मैंने भरा उसको और थोड़ा सा प्रिपेयर करना शुरू किया। लेकिन वो फिर पोस्टपोन हो गया और उसके पोस्टपोन होते ही एक तरीके से मेरी प्रिपरेशन भी पोस्टपोन हो गई और वहीं पे छूट गई चीज़ें। उसके बाद धीरे धीरे मैंने चैनल को ही जो है वो आगे बढ़ाया और चैनल ओपन किया। चैनल ओपन करने के बाद जो, और इस दौरान मेरी M.Ed ऑब्वियसली चल रही थी, फर्स्ट ईयर जो है चल रहा था। और उसके बाद जो है रीट का एग्ज़ाम बाद में उन्होंने पोस्टपोन करके सितंबर में ऑर्गेनाइज किया। सो वो एग्ज़ाम हुआ। रीट के एग्ज़ाम के बाद अक्टूबर छोड़ के 3-4 नवंबर को जो है हमारा UGC-NET का एग्ज़ाम हुआ। दिसंबर में जो है एच टेट का एग्ज़ाम हुआ। सो बेसिकली चार एग्ज़ाम्स मैंने दिए ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में और चारों के चारों क्लियर रहे विद अच्छे डिसेंट मार्क्स। सो वो चीज़ एक अच्छी सी, मतलब ऐसे लगता है ना कि आपने कुछ कहीं ना कहीं आपकी मेहनत जो है वो दिख रही है। चैनल जो है वो हमारा अच्छा चल रहा है। सो ओवरऑल ऐसे लग रहा था कि चीज़ें बैलेंस्ड हैं, सही चल रही हैं, राइट। सो अब जो है बात कर लेते हैं, ये हो गया क्वालिफिकेशंस के बारे में, आपको पता चल गया होगा कि क्या क्या क्वालिफिकेशंस हैं। सो बेसिकली मैंने B.Ed से पहले एमएससी केमिस्ट्री जो है परस्यू किया था और B.Ed के दौरान मुझे वो जो सिलेबस है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगा काफ़ी। सो उस वजह से जो है फिर वो M.Ed और पीएचडी साइड थोड़ा सा क्या रुझान ज़्यादा हो गया कि education में चीज़ें करनी चाहिए और education में क्या क्या स्कोप हैं, आपको जो है किस तरीके से आप education में आगे फर्दर चीज़ों को परस्यू करेंगे। सो UGC-NET का रिजल्ट आया। सो ऑब्वियसली आप अभी यही सोच रहे होंगे कि कैसे जो है प्रिपेयर किया था या क्या चीज़ें जो हैं वो मेरे लिए काम की रही या क्या नहीं रही। आप सबको पता है कि 5 मई को जो है मैंने चैनल ओपन किया। सो तब तक ऑब्वियसली उस टाइम पे कोई एग्जाम भी नहीं था, सिर्फ M.Ed चल रही थी साथ साथ। उसकी वजह से जब पर्टिकुलरली क्योंकि रीट जो है उस टाइम पे सितंबर में था, 26 सितंबर को, सो रीट तक तो ऑब्वियसली मैंने कुछ खास पढ़ा नहीं था इसके लिए। लेकिन पॉइंट ये है कि दो तरीके की प्रिपरेशन होती है किसी भी एग्जाम के लिए। एक प्रिपरेशन होती है कि आप जो है टाइम टेबल सेट करते हैं, टेबल अपना स्टडी टेबल सेट करते हैं और बैठ के प्रॉपर आवर्स देते हैं कि 4 टू 5 आवर्स जो है आप पढ़ रहे हैं, किसी भी चीज़ को दे रहे हैं।
दूसरी प्रिपरेशन होती है जिसमें आप चीज़ें कर रहे हैं, जैसे M.Ed या आप कोई भी कोर्स परस्यू कर रहे हैं, सो वो साइड बाय साइड चल रहा है और उसके आपको मतलब ऐसा नहीं फील हो रहा कि आपने कुछ प्रिपेयर किया है स्पेशली किसी एग्जाम के लिए। सो UGC-NET जो है वो मैंने क्योंकि दो एक तो दोनों साइकिल्स मर्ज हो गई तो हमारा दो बार हमें चांस मिलता बैठने का नेट में, सो वो एक बार हो गया, ठीक है। सो फर्स्ट अटेम्प्ट हो ही गया उस चक्कर में। भरा किस लिए था फॉर्म की एक बार देखते हैं फर्स्ट टाइम किस तरीके का होता है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि एक एक्सपीरियंस जो होता है ना कि खुद आप एग्जाम में बैठ रहे हैं, सो आप ज़्यादा एनालाइज कर पाते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपको पर्सनली पेपर किस तरीके का लगा। अभी मैं जो बताने जा रही हूँ वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैंने कैसे जो है किस मुझे क्या लगता है कि मेरे लिए क्या क्या चीज़ें वर्क की, किन किन चीज़ों ने काम किया मेरे लिए, ठीक है। सो, जब मैंने पेपर देखा, जब मैं एग्जाम में बैठी, सो, उस टाइम तक जो है अगर मैं आपको सही सही बताऊं बिल्कुल, तो मैंने सिर्फ जो मैं यूट्यूब पे पढ़ाती हूँ आप सबके साथ शेयर करती हूँ चीज़ें, सो वही सब प्रिपेयर किया था। यानी कि B.Ed M.Ed से रिलेटेड जो मैं वीडियोस अपलोड करती हूँ, मैंने वो सारी की सारी चीज़ें की थी। इनफैक्ट उस टाइम पे जब पेपर मैं देने गई थी तो मैंने ये भी रिवाइज नहीं किया था, क्योंकि एक तो वो होता है ना फर्स्ट अटेम्प्ट है, क्या ही करेंगे या ठीक है, कैजुअली चल रही होती हैं चीज़ें। सो, उस चक्कर में मैंने अपनी जो खुद की वीडियोस हैं, जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जो मैंने वीडियो बना रखी थी या जो और पर्टिकुलर चीज़ें थी, वो उन वो मैं रिवाइज नहीं करके गई बिल्कुल भी। सबसे बड़ी कमी, क्योंकि आप लोगों में से कई पूछ सकते हैं कि अगर आप वीडियोस बना रहे थे या आपने प्रिपेयर किया होगा तो जेआरएफ क्यों नहीं हुआ। ऑब्वियसली नहीं होना था, क्योंकि मैंने ढंग से बैठ के प्रिपेयर नहीं किया था। वो जो मैंने बताया ना आपको सेकंड टाइप की प्रिपरेशन की आप बैठ के टाइम टेबल प्रिपेयर करते हो, वो वाली चीज़ें जो है वो मैंने नहीं की, जिस वजह से जो है वो जेआरएफ तक तो ऑब्वियस था कि नहीं पहुंचना, ठीक है। लेकिन जो साथ साथ मैं वीडियोस बना रही थी, जो मेरी लर्निंग थी कि मैंने B.Ed में चीज़ें पढ़ी हैं, M.Ed में मैं पढ़ रही हूँ, M.Ed के एग्जाम्स चल रहे हैं, या जो है मैं वीडियोस अपलोड कर रही हूँ, तो ऑब्वियसली अगर मैं कोई वीडियो बना रही हूँ टॉपिक पे, सो वो थॉरोली नॉलेज मुझे होगी, मैं उसके बारे में सर्च करूंगी ऑथेंटिक चीज़ें, तब जाके वो एक वीडियो बनेगी। सो कमी यहाँ पे रही कि वो वीडियोज मैं रिवाइज नहीं करके गई और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के डायरेक्ट क्वेश्चंस जो है वो मुझे वहां देखने को मिल गए। सो एक्सपीरियंस के तौर पे मैं आपको बताऊंगी, तभी मैं अब की वीडियोस में मैं आपको स्पेशली बोलती हूँ कि एग्जाम जो एग्जाम की जो डेट है उसका वेट मत कीजिए। आपने जिस चीज़ के लिए प्रिपेयर करना है आप उस चीज़ के लिए पहले से ही थोड़ा थोड़ा जो है वो जो स्टडी टेबल टाइम टेबल वाली जो सिचुएशन है ना वो पढ़ना शुरू कीजिए। उससे क्या होएगा कि आपको एक तो एग्जाम टाइम पे एंजाइटी नहीं होगी, ठीक है, और दूसरा आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी एग्जाम के लिए पॉजिटिव एटीट्यूड रखना।
कि ठीक है ना, मतलब हो जाएगा, ये नहीं तो कुछ और कर लेंगे, बट करनी है वो चीज़ें, राइट। अगर आपको पीएचडी का मन है सो आप जो है उसके ऊपर फोकस करते हुए सिर्फ प्रायोरिटी रखिए उस चीज़ को और एक प्रॉपर टाइम टेबल के साथ उसकी प्रिपरेशन कीजिए। उसके अलावा कोई भी एग्जाम मुझे नहीं लगता पर्सनली कि ऐसा होता होगा कि क्लियर ही नहीं हो सकता, राइट। सो आप एक प्रॉपर टाइम टेबल जो है बना के उस चीज़ को करेंगे so that will be much more enough. अगर आप education से रिलेटेड या education में UGC NET देना चाह रहे हैं सो बहुत सारी, मतलब अराउंड 200 के अराउंड मैंने वीडियोस अब तक अपलोड की हैं एंड ट्रस्ट मी उन टॉपिक्स जो टॉपिक्स मैंने उस वीडियो में अपलोड किए हैं इन वीडियोज में, उन पर आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं, मैं इतना बोल सकती हूँ, क्योंकि वो टॉपिक मैंने सिर्फ एक बुक से या एक किसी साइट से ऐसे प्रिपेयर डेफिनेटली उनका कंटेंट नहीं प्रिपेयर किया है। वो कंटेंट जो है वो काफ़ी जगह से ऑथेंटिसिटी देखते हुए प्रिपेयर किया गया है। सो आप education NET के लिए जो है InculcateLearning को फॉलो कर सकते हैं। ये मैं आपको आ, मतलब वो बोलते हैं ना खुद के ऊपर ट्रस्ट होना, तो ये मैं आपको खुद के ऊपर ट्रस्ट की वजह से बोल रही हूँ कि आप सब्सक्राइब करके अगर आप टॉपिक वाइज उन वीडियोस को भी देख गए ना जो आपके सिलेबस में है, वो भी आपका जो है एटलीस्ट नेट तो निकलवाई देंगी। जब मैं खुद की वीडियोस बना के, जो कि मैंने रिवाइज भी नहीं की थी, उसके बाद मैं नेट क्लियर कर सकती हूँ। सो आप जो है थोड़ा सा पढ़ के थोड़ी सी मेहनत के साथ तो ऑब्वियसली जेआरएफ तो आपका क्लियर हो ही जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि पेपर वन और Paper-2 के लिए क्या क्या चीज़ें जो है वो देखी या कौन कौन सी बुक्स जो है वो सजेशन में होनी चाहिए। सो, जितना मैंने ऑब्जर्व किया है, मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ कि जो जब मैंने एग्जाम क्वेश्चन पेपर देखा था तो मुझे क्या फीलिंग आई थी। मतलब ऑब्वियसली एंजाइटी तो नहीं थी, क्योंकि नर्वसनेस तब होती है जब आप बहुत ज़्यादा प्रिपेयर करके जाते हो या आप बिल्कुल अंडर प्रिपेयर्ड होते हो। So I was very calm and cool कि चलो देखते हैं होता क्या है। बहुत सिंपल पेपर आता है, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझ आने चाहिए। अगर आपको पियाजे की थियरी आपने पढ़ी है सो ऑब्वियसली आप फैक्ट्स को या फैक्चुअल चीज़ों को ध्यान में रखेंगे, क्योंकि जितना भी फैक्चुअल पोर्शन इस एग्जाम में आया हुआ था वो सारा का सारा फैक्चुअल पोर्शन डायरेक्ट था। ऐसा नहीं है कि बहुत डीप में जाके कुछ ऐसा फैक्ट पूछ रखा है जो हमने कभी ना पढ़ा हो, ठीक है। सो जितना मैंने ऑब्जर्व किया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है ये क्वेश्चन पेपर जो मैंने अटेम्प्ट किया इस बार, उसमें आपको Paper-2 के लिए स्पेशली क्या है कि आपको कॉन्सेप्चुअल चीजें जो है उनके ऊपर फोकस करना है। फैक्चुअल जो चीजें हैं वो आपको डायरेक्ट डायरेक्ट आप एक काम कर सकते हैं कि Paper-2 में जितनी भी चीजें हैं, जितना भी सिलेबस है, उस सिलेबस के फैक्चुअल चीजें उठाइए। जैसे बहुत सारे मॉडल्स आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो टीचिंग मॉडल्स हों या वो मैनेजमेंट के मॉडल्स हों। सो मैनेजमेंट में कुछ एक नाम, जैसे हमने एजुकेशनल मैनेजमेंट मैंने कवर करवाया तो उसमें पोलो फ्रायर का नाम था।
वही डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है। यानी कि अगर आप एलिमिनेशन मेथड से चलें या फिर आपको थोड़ा बहुत भी ध्यान हो सिलेबस वाइज कि आपको पता है कि ये सिलेबस में चीज़ें हैं, जब आपको पता है मैनेजमेंट, एजुकेशनल मैनेजमेंट है सिलेबस में, सो एक बार उसको थ्रू आउट रीड कर लीजिए, दैट्स इट. तो वो जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है आपकी वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में आते हैं असर्शन और रीजनिंग के क्वेश्चन, यानी कि आपको स्टेटमेंट दी हुई है जहां पे आप कंफ्यूज कहाँ होंगे, जहां तक मुझे लगता है कि आपको पता है दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं, लेकिन क्या वो सेकंड स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट का सही एक्सप्लेनेशन है? तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस आप तभी सॉल्व कर पाएंगे जब आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों, ठीक है। सो कॉन्सेप्ट्स क्लियर के बाद जो है आप क्या कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर अपने अटेम्प्ट करके देख सकते हैं। अब पेपर रही इसकी बात कि बुक कौन सी होनी चाहिए, सो पेपर वन के लिए जो है या तो आप टॉपिक वाइज अलग अलग प्रिपेयर करें या फिर केवीएस मदान जो सब सजेस्ट करते हैं, दैट्स गुड बुक, ठीक है। लेकिन केवीएस मदान बहुत मोटी बुक है, अगर आपके पास टाइम कम है तो आप उसको पूरा थ्रू आउट जो है उसको नहीं करेंगे, एक एक लाइन जो है उसकी, फिर आप जो है प्रायोरिटीज सेट करेंगे अपनी कि आप जो है डाटा इंटरप्रिटेशन आती है उसके क्वेश्चंस एक बार अटेम्प्ट करके देखें, या फिर जो फैलेसीज वाला जो टॉपिक्स होते हैं, जो पर्टिकुलर टॉपिक है, स्टैटिक पोर्शन है, ठीक है, कि उसको क्या चेंज होके आएगा, राइट, वो पोर्शन आप जो है कवर करके जाएं अच्छे से। या जो हायर education का है उसमें से कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं और हायर education में वो सारी चीजें आ जाती हैं जो हमने B.Ed M.Ed में पढ़ी होती हैं, राइट। सो वो चीजें आपकी वहां से कवर हो जाएंगी। टीचिंग एप्टीट्यूड और education में जो चीजें हैं, एक्चुअली जो पेपर वन है उसमें बहुत सारी चीजें education के Paper-2 से क्लैश करती हैं, सो वो हमारे लिए एक थोड़ा सा बेनिफिशियल पॉइंट हो जाता है कि Paper-2 करते करते हमारी कुछ हद तक जो है पेपर वन की तैयारी हो जाती है, बस रीजनिंग वाले पोर्शन को छोड़कर, ठीक है। सो केवीएस मदान आप फॉलो कर सकते हैं। Paper-2 के लिए मैं आपको स्पेशली कोई बुक सजेस्ट नहीं करूंगी, क्योंकि Paper-2 में जितने भी टॉपिक्स हैं, अगर आप कोई बुक भी नहीं लेना चाह रहे हैं या कोई आप लाइब्रेरी की एक्सेस आपको नहीं है, सो आप इतना कर सकते हैं कि टॉपिक वाइज आप जो है या तो यूट्यूब पे डालिए या गूगल पे डालिए, एटलीस्ट आप वो टॉपिक एक बार पढ़ के जाइए। मैं ये नहीं कह रही कि आप बिल्कुल नोट्स बनाने बैठ जाइए, बट आप एक बार वो सुनिए तो वो टॉपिक आपको उसके बारे में थोड़ा तो आइडिया हो। सो अगर आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया कंप्लीट सिलेबस का है, सो उसके बाद आप इंपॉर्टेंट चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम कम है सो आपको Paper-2 में भी क्या है प्रायोरिटीज सेट करनी पड़ेंगी, जिसमें कि आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हैं उनमें सबसे ज़्यादा पोर्शन कौन से यूनिट का है। जैसे लर्निंग की जो यूनिट है, रिसर्च की जो यूनिट होती है, फिलोसफी वाली जो यूनिट है, सो ये यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके अलावा जो है आप फैक्चुअल पोर्शन वाला फैक्चुअल पोर्शन कवर कर लीजिए। सो फैक्चुअल पोर्शन बहुत सिंपल आने वाला है, इसलिए आपको एटलीस्ट मोटी मोटी इंफॉर्मेशन आपके कंप्लीट सिलेबस की होनी चाहिए। बिकॉज मैं आपको ये बिल्कुल नहीं बोलूंगी कि कई बार होता है बहुत सारे लोग बहुत सारे यूनिट छोड़ जाते हैं, बहुत मेजर मेजर पोर्शन कर जाते हैं, उसके बाद भी हो जाती हैं चीज़ें वर्कआउट।
लेकिन किस्मत का कोई भरोसा नहीं होता कि आप जो यूनिट छोड़ के जाएं उसी में से बहुत ईजी सा क्वेश्चन आ जाए और कभी आप फर्दर फ्यूचर में वो यूनिट देखें तो आपको लगे कि यार ये तो मतलब क्या ही क्वेश्चन था, ठीक है। सो वो एक मतलब लड्डू क्वेश्चंस होते हैं ना कि बहुत इजी वाले, सो फैक्चुअल पोर्शन में से वो चीज़ें आती हैं। बहुत सारी चीज़ें मैंने इस पे कवर करवा रखी हैं InculcateLearning पे, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो, जिनका क्वालिफाई हुआ है नेट या असिस्टेंट प्रोफेसरशिप या फिर जेआरएफ, उनको all the best, very good. और जिनका नहीं हुआ है वो प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जून में जो है अभी जून आने ही वाला है और वो कब आ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। सो, अभी स्टार्ट कीजिए और जो है जुड़े रहिए InculcateLearning से। This was all about today. मिलते हैं बाकी कंटेंट वीडियोस में। Thank you so much for watching.